दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Malhotra bhai में। अगर आपको crime story सुनना पसंद है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।
क्रूरता की हदें पार करने वाले इस वाक्य को तंदूर हत्याकांड के नाम से जानते हैं। इसमें एक कांग्रेसी नेता ने अपनी पत्नी को गोली मारने के बाद बड़ी बेरहमी से चाकू से बोटी बोटी काटकर तंदूर में झोंक दिया था। जब लाश नहीं जली तो उसने तंदूर में मक्खन डालकर जलाने कोशिश की थी। कहानी 18 साल पहले की है। तत्कालीन दिल्ली युवक कांग्रेस के अध्यक्ष व विधायक सुशील शर्मा ने निर्दयता से अपनी पायलट पत्नी नैना साहनी की हत्या कर लाश ठिकाने लगा दी थी। वो तो भला हो कूड़ा बीनने वाली उस वृद्ध महिला का, जिसने आधी रात को अशोक यात्री निवास से धुआं निकलता देखा और सजगता दिखाई। ये वही यात्री निवास था जिसका मालिक सुशील था। आरोप है कि सुशील को शक था कि उसकी पत्नी का किसी और के साथ संबंध है। इसी वजह से उसने आधी रात को अपने ही घर में गोली मारकर हत्या की दी और उसके शव को कई टुकड़ों में काट दिया। शव को छिपाने के लिए शर्मा ने उसी रात दिल्ली के बगिया रेस्टोरेंट के तंदूर में डाल दिया था। मामले में जांच के बाद पूरी तरह स्पष्ट हो गया था कि उसने न सिर्फ अपनी पत्नी की हत्या बल्कि उसके शव को निर्ममता से काटकर तंदूर में जलाने की भी कोशिश की। लेकिन सजा से बचने के लिए उसने अपने राजनीतिक संपर्कों का भी भरपूर इस्तेमाल किया। लंबी जद्दोजहद के बाद उसे फांसी की सजा सुनाई गई। बाद में उसे सुप्रीम कोर्ट ने उम्र कैद में बदल दी। सुशील अभी जेल में है।